बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए दुनिया की सबसे करारी, सबसे मज़ेदार और सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली वेजिटेबल यानी कि कचनार की Recipe लेके आया हूँ। कीमे के साथ किस तरह से आप इसको बहुत करारा, बहुत ज़्यादा लजीज बना सकते हैं, इंशाल्लाह आपको बताऊँगा। मतलब कि कुछ ऐसा जो शायद आज से पहले आपको किसी ने ना बताया। तो यहाँ पर हमारे पास कचनार, ये एक्चुअली एक कली होती है फूल की, जिसको फूल बनने से पहले तोड़ के पका लिया जाता है, ठीक है। इसके इतने हेल्थ बेनिफिट्स हैं कि दुनिया की कोई जड़ी बूटी या वेजिटेबल इसका मुकाबला नहीं करती। और टेस्ट में तो सुभान अल्लाह, कीमे के साथ स्पेशली बनाया जाता है। हमारे पास है यहाँ पे beef keema वन के जी, तीन छोटी इलायची, तीन बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा। तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो आपने ऐड करनी है। और ये है हमारे पास प्याज, चार प्याज यहाँ पे हमने लिए हैं, ठीक है। तो आपने इनको बारीक लंबा काट लेना। प्याज थोड़े से ज़्यादा इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमें इसमें थोड़ी सी जो है मसाला चाहिए जिसके अंदर हम भुनाई कर सकेंगे आगे जाके कचनार की, ठीक है। और ये है दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, ठीक है। दो टेबल स्पून ये चीज़ें ज़्यादा इसलिए क्योंकि वेजिटेबल भी ज़्यादा है। तो चार हमारे पास टमाटर हैं यहाँ पे, बहुत ही खूबसूरत रेड कलर के। और यहाँ पे मसालों की आपने तकसीम अच्छे से देखनी है, ठीक है। सिर्फ तीन मसाले यहाँ पे ऐड करेंगे हम। वन टेबल स्पून और वन टीस्पून नमक, यानी कि चार टीस्पून हो गया नमक। चार टीस्पून ही हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और साथ में वन टीस्पून हल्दी ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा हमारा जो टोटल सामान है वो गोश्त और कचनार वो दो के जी हैं, तो मसाले उसी हिसाब से हमने ऐड किए। एक गिलास पानी का ऐड कर देंगे। उसके बाद मिक्सिंग के बाद हमने इसको सीटी पे रखना है दस मिनट के लिए। अगर आपके पास प्रेशर कुकर नहीं या आप यूज़ नहीं करना चाहती तो आप इसको तीस से पैंतीस मिनट के लिए पकाएंगे, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे दस से बारह मिनट हो गए। खूबसूरत सी प्यारी सी कढ़ाई लेंगे, उसमें ये सारी चीज़ें हम कर देंगे ऐड। और चीज़ों को अच्छे से साफ़ किया करें, कोई भी चीज़ ज़ाया ना होने दिया करें, इससे आपके रिज़्क में बरकत आती है। अब यहाँ पे टेस्ट का जो केमिस्ट्री है ना वो स्टार्ट होने लगी है। किस तरह से आपने करना है, नॉर्मली लोग कौन सी गलती करते हैं जो आपने नहीं करनी। जब भी कुकर से हम गोश्त या कीमा निकालते हैं उसको अच्छे से पकाते हैं। कब तक? जब तक पानी ड्राई नहीं हो जाता। पानी ड्राई होता है तो इसमें हम पौना कप कुकिंग ऑयल का लेंगे, ठीक है। इससे क्या होता है कि जो भुनाई होती है वो अच्छी हो जाती है। कभी भी पानी वाली चीज़ के अंदर ऑयल नहीं डाला जाता, याद रखिएगा भुनाई के दौरान, ठीक हो गया। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, अच्छी सी भुनाई के बाद वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून भर के ज़ीरा पाउडर और वन टेबल स्पून खुश धनिया पाउडर ऐड करेंगे, ठीक है। और कोई मसाले इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं, मिक्स गरम मसाला या कोई भी चीज़, ठीक है। और ये तीनों मसाले आपने यहीं पे ऐड करने हैं। स्टार्ट पे कुकर लगाने से पहले, गोश्त गलाने से पहले आपने ये मसाले नहीं ऐड करने, ठीक है। अब इसकी करते हैं अच्छी भली सी भुनाई, जिससे कि शानदार सी खुशबू, फ्लेवर, टेक्सचर आपको नज़र आ जाएगा। और यहाँ पे सबसे जो खूबसूरत सीन है, सबसे शानदार वो होगा। पहले यहाँ पे ना हम नमक मिर्च चेक कर लेंगे, ठीक है। याद रखिएगा वन के जी इसके अंदर सब्ज़ी जानी तो थोड़ी सी मिर्च और नमक ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे कचनार, ठीक है, बहुत ही शानदार, जिसको हमने अच्छे से धो लिया था। ये बिल्कुल कच्ची है, कुछ लोग बॉयल करके ऐड करते हैं, फ्राई करके ऐड करते हैं, ये गलती आपने कभी नहीं करनी, ठीक है। कच्ची कचनार यहाँ पे हम ऐड करेंगे। इस मसाले के अंदर हम इसकी <laughs> करेंगे भुनाई और इस मसाले का फ्लेवर हमने इस कचनार के अंदर ऐड करना है, पानी नहीं जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा देखिए रसमिसा सा ऑलरेडी है पानी, इतना काफ़ी। अगर आपका कीमा बिल्कुल ड्राई हो गया तो हाफ कप पानी ऐड कर लें जस्ट, ठीक है। अब आपने इसके ऊपर रख देना है ढक्कन, फ्लेम को कर देना है लो, ताकि ये जो वेजिटेबल है हमारी वो थोड़ी सी नरम हो जाए, गल जाए। उसके बाद बहुत ही अहम काम अब आपने करना है, ठीक है। ये इस Recipe की जान है। यहाँ पे अब आपने बहुत अच्छे से फेंटा हुआ दही एक प्याली तकरीबन डेढ़ सौ ग्राम ऐड करना है, ठीक है। नॉर्मली ये कीमे के अंदर ऐड किया जाता है जब भी वेजिटेबल्स यूज़ की जाती हैं, लेकिन कचनार के मामले में हम यहाँ पे ऐड करेंगे ताकि कचनार के अंदर एक सॉफ्टनेस सी आ जाए, ठीक है। दही से वेजिटेबल और जो सारी चीज़ें होती हैं वो सॉफ्ट हो जाती हैं। तो दही का कमाल मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर भी आए, ठीक है, कचनार के ऊपर मिक्सिंग करेंगे, इसको अच्छे से पकाएंगे। यहाँ पे गलती सभी लोग करते हैं, आपने इसको तब तक पकाना है जब तक ये ड्राई नहीं हो जाता, पानी नहीं नज़र आना चाहिए ज़रा भी, ठीक है। तो ये देखिए पानी हमने सारा उठा दिया है, जला दिया है, ड्राई कर दिया है। यहाँ पे आपको भुनी सी एक लुक नज़र आ रही है ना, शाइनी सी, ये आपने लेके आनी है, चाहे आपको आधा घंटा लग जाए, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन ये लुक जब तक ना आए तब तक आपने हरी मिर्ची और धनिया नहीं ऐड करना। मिक्सिंग करेंगे, शानदार सी शाइनी सी लुक आएगी, पानी ड्राई हो चुका है। अब चलते हैं फाइनल लुक की तरफ। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे माध्यम kachnar keema तैयार है। इसी तरह मटन Recipe के लिए, नमकीन गोश्त रेसिपीज़ के लिए, बीफ Recipe के लिए, बीफ पाया Recipe के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में दुआओं में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।